So, Hey guys, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Maxi Scooter के बारे में जो लॉंच होगा Honda की तरफ से 2023 में Indian Tuvaler Market में तो इस Maxi Scooter का नाम होने वाल है Honda Wario 160 और फिलाल में काफी ज़दे लोग इसके लॉंच होने का बेट कर रहे हैं क्योंकि ओवरोल ये स्कूटर काफी बेटर है आपको इसमें अच्छा डिजैन मिल जाता है पावर भी किसी स्पोर्ट स्पैक से कम नहीं है Maxi Scooter में और जो इसका प्रैस भी होगा न वो थोड़ा सा रीजनेबल रखा जाएगा Indian Market के लिए तो मैं इस वीडियो में आपको बताने वालू Honda Wario 160 कौन से मंत में लाँच होने वाला Indian Market में कौन-कौन से फीचर्स आपको मिलेंगे स्कूटर में और लाँच होने पर इसका क्या प्रैस अगा जाएगा Indian Market में तो अगर आप आने वाले टाइम में किसी न्यू स्कूटर को पर्चेस करने का प्लैन बना रहे हो तो आप इस वीडियो को बना स्क्रिप करें एंड तक सोगो देख लेना और इस वीडियो का लाइक के मैंने रखा है 150 लाइक्स का आईनो होफ़िल आप जल्दे से करवाद होगे तो चलिए दोस्तों बिना टैम वेच करें स्टार्ट कर लेते आज की इस वीडियो को तो दोस्तों होंडा वार्यो वन सिक्स्टी में आपको मिलेगा और बात करें इसके फीचर्स के बारे में तो इसमें आपको सिंगल चैनल EBS और डूल चैनल EBS दूरों ही मोडल देखने को मिलते हैं लेकिन इनियर माकेट में इसके सिंगल चैनल EBS वाले वर्जन को ही लॉंच करा जाएगा बाकी वीचर्स में इसमें हॉंडा स्मार्ट की फंक्षन है फुली डिजिटल कॉन्सोल है जीसं हैं आपको सारे फंक्षन शों होंगे हॉंडा वार्यो से रिलेटिद और सस्पेंशन में फ्रण वाट में टेलिसकोप को, का रियर पार्ट में मोनोशक अबजोर है और TAS है इसमें इसका front part का TAR 100 by 80 mm का और rear by का TAR 120 by 70 mm का जो कि दुस्तो थोड़ा सा कम wide है compare में Yamaha Aerox में Aerox में आपका 140 section का TAR मिलता है लेकिन Honda Wario में सरफ 120 section का है बाकि lightning आपको all LED मिलेगी Honda की तरफ से सभी parts में और dimension में इसका curve rate है 115 kg का 140 mm की ground clearance है और इसकी seat height है 780 mm की जो की बिल्कुल fever में रहेगी short rider के लिए उनको scooter को operate कने में दिखते नहीं आएंगी और इसमें आपका 5.5 liter की fuel tank capacity मिलेगी और ये scooter आपको 40 km पलेटिका मैलेश देगा city riding में और highway riding पर बाकि दोस्तों इसको compare करें Yamaha Arox से तो दोनों ही scooter में आपको same power देखने को मिलेगी 15bhp की बाकि जो performance है न स्कूटर में वो आपको Honda Wario में देखने को मिलेगी क्योंकि Honda Wario 10 kg lightweight है Yamaha Arox से और बात रही mileage की तो mileage आपको बेशक Yamaha Arox में ज़्यादा मिलेगा Wario में आपको maximum 40kmpl का mileage मिलेकर लेकिन आपको Yamaha Arox में 45-50kmpl का mileage देखने को मिल सकता है बाकि जो दोस्तों storage है वो दोनों ही scooter में काफी ज़्यादा है बाकि दोस्तों आपको क्या लगता है क्या Honda Wario Yamaha Arox से बेटर है ये मुझे नीचे comment का कि बताना तो फिलाल हम बात कर लेते हैं Honda Wario के launch date और price के बारे में ये scooter दोस्तों आपको September से October के मन्त में launch होते हैं देखने को मिलेगा अंडियन टूलर मार्केट में और launch होने पर इसका expected price है का जाएगा 1,30,000 से 1,35,000 के एक्षोरों price पर तो ये थी दोस्तों आज के एक छोटी सी वीडियो Honda Wario के बारे में I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो वीडियो के लाक्स दूल कर देना और मुझे नीचे comment का का पताना मत बूला कि आप मेंसे कितने लोग है जो Honda Wario के launch होने का वेट कर रहे ह और आने वले time में इसको purchase कने वाले है बाकी अगर वे तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे है तो यार सब्सक्राइब जरू कर लो आगे भी ऐसे ही informative वीडियोस देखने के लिए और नीचे दिये गए बेल आगन को पैस करना मत भूलना ताकि मेरी वीडियो झाल झाल पार बाकी मेरे उल झाल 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 झाल